आज के सुलुए हम बात करेंगे, रियल में 8 4G डिवाइस के जिए सब काफी अधा वेट कर रहे हैं कि हमाई डिवाइस में नियो अप्रेट को कब तक रोल आउट किया जाएगा तो अभी तक रोल आउट नहीं किया गया है तो फाइनल डेट के बारे में बताऊंगा सब्सक्राइब करोगे वहाँ पर अभी जो भी नियो डेट देखने को मिल रहा है पहले आपको उपसर अप्रेट करके रखना है ताकि उससे क्या होगा कि जो नियो अप्रेट आएगा सितंबर मन्त में तो यहाँ पर आपको फर्स टाम आपके डिवाइज में सब्सक्राइब के स्रिक्षन में शो हो जाएगा तो जैसा कि यहाँ पर आज 5 सितंबर हो गई है तो आपको यहाँ पर यहाँ पर 15 सितंबर से पहले-पहले कभी भी देखने को मिल जाएगा तो आपको daily support के section में 2-3 बार check करते रहेना है आपको update कभी भी show हो जाएगा और मेरे पाइ information आती है तो मैं आपको video बना के inform कर दूँगा कि new update rollout हो गया है तो आप कर लेना एना पर उसरवट के साथ में latest security page out को provide किया जाएगा और battery life को भी improvement किये जाएगा device की speed को improvement किये जाएगा उस new update के साथ में और यहाँ पर इसके लावा कोई changes देखने को नहीं मिलेगे और यहाँ आप बताता हूँ कि जिनने इसका device अभी भी Android 12 update पर run कर रहा है तो उनको Android 13 का option तब तक देखने को मिलेगा तो वो batch कभी भी rollout हो सकता है मतलब यहाँ पर जो update होते हैं Android update वो यहाँ पर batch by batch rollout किया जाता है पहले 1000 users को दिया जाता है फिर 1500 फिर 2000 ऐसे करके update rollout होता है तो आपको कभी भी update देखने को मिल जाता है तो आपको स्ब्डेट के स्ट्षन में Android 13 का option देखने को मिलेगा या फिर आपको अपडेट कर लो और आपको update मिलता है और को comment करना है और यहाँ पर इस चैनल को support नहीं कर रहे हो तो चैनल को सपोर्ट जरूर करिएका तो मिल तक दोने वीडियों में तो तक लिबावाई टिक किया